हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब टेक अवी में आपका बहुत बहुत स्वागत कि दो आज आपको हैं हिंदी टैपिंग में कृति देख जिरो टैन फॉन्ट सिखने का डे 15 थै या 15 दिन है दो बात तरहें आज डे 15 की तो आज मैं आपको शिफ्ट की के साथ में ये बॉटम को सिखाने वाला हूं इससे पहले की विडियो में आपको शिफ्ट के साथ में फोम रो अपर रो और नंबर रो सिखा दी है आजबारी है शिफ्ट के साथ में इस बॉटम रो की बिनादरी की शुरू करते हैं आपका हाथ महीं आईडियल पोजिशन पर दोस्तों आप रग लोगे ठीक है अब जिस उंगली से मैंने नीचे की लाइन में जो की प्रेस करना सिखाया है वो तो सेम ही रहेगा बस क्या है कि आपको शिफ्ट का यूज दोस्तों एक्स्ट्रा आपका बढ़ जाएगा ठीक है शिफ्ट होल्ड किया जेड प्रेस किया इस उंगली से तो ब आशीरवाद तो आशीरवाद में जो वा के ओपर जो ऐसे लगती है ना वो अलिये री के मातर दोस्तों बनती है इससे ठीक है शिफ्ट प्लेस अब ये वाली उंगली लाओ जो अभी मेरी डी पर रखी है नीचे लाया एक्स प्रेस किया तो क्या बना आधा गा अब जो उं उंगली से मैं जब को प्रेस करूँगा तो ठतेरा वाला ठा बन जाएगा अब बार ये राइटा एंड की shift hold किया left hand से ये वाले की press की घर वाला आधा घा shift hold किया ये वाले की press की कौन से देख लीजे ये वाले की, जो उगली मेरी यहां पर रखे थी मैं इसको नीचे लेकर आया, ये वाले की मैं परस की तो क्या बना, जंडा वाला जहा पूरा जहा बनता है, जो उगली मेरी L पर रखी है, मैं इसको इसको वाले की पर जब लाँगा, shift के साथ में तो क्या बनेगा, धककन वाला पूरा धा, shift के साथ में मैंने जब M प्रस किया तो डमरू वाला डा, और इसी उगली से मैंने आपको N भी प्रस करना बताया है shift के साथ में जब मैंने N प्रस किया तो बनता है छाता वाला छा, एक बारा फिर देखो shift प्लस Z, गर्व वाला जो वा के ओपर मातरा बनती है वो बनती है इससे, space, shift प्लस, आधा गा आधा बा, पूरा टमाटर वाला टा ठठेरा वाला ठा, इधर से घर वाला आधा घा जन्दा वाला पूरा जा धगकन वाला पूरा धा डंबरो वाला पूरा डा और छाता वाला पूरा छा space ये दोसको काम करना है आपको day 15 में कितना करना है कम से कम दोस्तों आपको 8 से 10 स्पेस करना है font size 22 स्पेस सेट करके और इसके बाद day 16 में मैं आपको दोस्तों कुछ शब्द देने वाला हूँ जिन शब्दों के अभ्यास के बाद आपकी ये तीनों रोज और ये नंबर रो बिना shift के और shift के साथ में इन सभी के दोस्तों मिले हुए जो शब्द होंगे जिन से आप shift का यूज भी आपका अच्छे से हो जाएगा और आपकी shift के practice दोस्तों बहुत बढ़िया तरीके से हो जाएगी और आपका हाथ पूरे keyboard के दोस्तों चलने लग जाएगा उसके बाद फिर में आपको कुछ shortcut quotes देने वाला हूँ जिन shortcut quotes की आपको दोस्तों बहुत ज़रुत पड़ेगी कृति देव की दोस्तों सबसे एक बहुत ही कहां कि इसकी minus point है आप जो भी कहुए इसकी एक quality है इसकी इसको type करने का एक विशेश तरीका है कि आपको कुछ alt quotes का दोस्तों use करना पड़ता है alt hold करके कि राइट साइड से कुछ numbers टाइप करने होते जिनसे कुछ विशेश टाइप के अक्षर बनते है क्रा, क्रपया वाला क्रा, प्रकरती वाला प्रा, बढ़ा ओ, कुछ आजय अक्षर आपके shortcut quotes से बनते है यहां बनता है, ठीक है तो वो सब मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा, shortcut quotes उसका title की दोस्तों होगा तो आप आसाही से उस वीडियो को अलग से भी देख पाओगे ठीक है तो आज दोस्तों इतना ही है आप लोग practice करिएगा, कोई doubt है तो आप मुझे दोस्तों comment box में comment करके पूँश सकते हो, ठीक है, thank you